दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel farming knowledge पर। दोस्तों आज हम फिर एक बार एक बेहतरीन वीडियो लेकर के आए हैं आपके समक्ष। बहुत जानकारी युक्त वीडियो है। मछली पालन के व्यवसाय से अगर आप जुड़े हुए हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत जानकारी देने वाला वीडियो होगा। दोस्तों जैसे हम मछली के बारे में कुछ जानकारी देते हैं, आपको हर तरह की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सफल मछली पालक बनते हैं तो इस तरह की जानकारी आपको होना ही चाहिए दोस्तों। तो हम दोस्तों बात करते हैं कि अपने देश में अनेकों तरह की प्रजातियां हैं मछली पालन का। आपको उसमें से डिसाइड करना पड़ता है कि किस तरह का मछली हम अपने तालाब में पालें। इसी विषय में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देने का प्रयास करते हैं दोस्तों। तो जैसा कि आपको पता होगा, अनेक तरह की मछलियां हैं पूरे देश में, पूरे विश्व में। जो मछलियों की प्रजातियां का हम बात करें तो लगभग तीस हज़ार प्रजातियां हैं, जिसको सारे बंधु बड़े ही आराम से विदेशों से लेकर के इंडिया तक की हम बात बता रहे हैं, सारे बंधु अच्छे तरह से इन तीस हज़ार मछलियों में से कुछ मछलियों का ही पालन करते हैं। तीस हज़ार प्रजातियां तो हैं, लेकिन सारी प्रजातियों का पालन हम नहीं कर पाते हैं। तो हम अगर अपने देश की बात करें दोस्तों, तो हम लोग ज़्यादातर अपने तालाबों में आईएमसी का ही पालन करते हैं और विदेशी कार्प का भी पालन करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों रोहू, कतला, मृगल, यह तीन मछली जो है जिसका पालन हम लोग अपने तालाब में इंडिया के लोग, भारत देश के लोग बड़े ही आराम से करते हैं। साथ साथ विदेशी कार्प में हम लोग सिल्वर कार्प, ग्रास कार्प और कॉमन कार्प का पालन करते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि एक एकड़ में आपको कितना मछली का पालन करना चाहिए। तो हम तीन मछलियों के बारे में पहले बात करते हैं। कुल मिलाकर के आपको तीनों मछली, जिसमें रोहू मछली, कतला मछली और मृगल मछली, आपको पाँच हज़ार सीड स्टॉक करना चाहिए दोस्तों। अब हम बात करते हैं कि रोहू कितना करना है, कतला कितना करना है और मृगल कितना करना है। आपको तीस परसेंट रोहू का बीज स्टॉक करना है अपने तालाब में, कतला का बीज चालीस परसेंट प्रयोग में लाना है, स्टॉक करना है, और मृगल का बीज तीस परसेंट आपको अपने तालाब में स्टॉक करना है। इस तरह से आप पाँच हज़ार सीड अपने तालाब में, एक एकड़ के तालाब में सीड स्टॉक करना है दोस्तों। जिन बंधु का तालाब दो एकड़ का होगा वे दस हज़ार सीड स्टॉक करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। जिनका हाफ एकड़ का तालाब होगा वे पच्चीस हज़ार सीड स्टॉक करेंगे दोस्तों, तब जाकर के उत्पादन उनको बेहतर मिल पाएगा। अब हम बात करते हैं कि आपको किस तरह का सीड स्टॉक करना चाहिए अगर आप आईएमसी का पालन करते हैं। जैसा कि आपको पता होगा, पहले स्पॉन आता है, उसके बाद फ्राई साइज आता है, उसके बाद फिंगरलिंग आता है, उसके बाद एयरलिंग आता है दोस्तों। तो आपको अपने तालाब में किस तरह का सीड स्टॉक करना ज़्यादा अच्छा रहेगा? अगर आप मेरे हिसाब से करेंगे तो हम आपको सजेस्ट करेंगे, सजेशन देंगे, सुझाव देंगे कि आपको अपने तालाब में अंगुलिकाएँ से जो बड़ा आता है, जिसको हम एयरलिंग कहते हैं, यानी कि 100 ग्राम के आसपास के वजन का, जो एक केजी में 10 पीस और 12 पीस वजन आए, उसी का आप अपने तालाब में स्टॉक करें। तो इसके लिए दोस्तों आपको कुछ पैसा ज़्यादा इन्वेस्ट करना होगा, लेकिन जितना ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे उससे कई गुना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। बहुत जल्द मछलियाँ तैयार हो जाएंगी अगर आप एयरलिंग अपने तालाब में डालते हैं तो। अगर यह उपलब्ध नहीं है तब सेकेंड में हम बात करते हैं फिंगरलिंग स्टॉक करें। इससे छोटा आप फड़ाई और स्पॉन आप अपने तालाब में स्टॉक नहीं करें दोस्तों।
अब हम बात करते हैं तालाब की तैयारी के बारे में। तो तालाब जिस समय आपका सूखा हुआ रहता है अप्रैल महीने में, उसमें आप गोबर का छिड़काव जरूर करें, चूना का छिड़काव अवश्य करें। बीज डालने से लगभग पंद्रह दिनों के पहले आप चूने और गोबर का छिड़काव अवश्य करा दें। उसके बाद ही अपने तालाब में आप पानी स्टॉक करें। पानी स्टॉक करने के बाद लगभग एक सप्ताह के बाद आप अपने तालाब में सीड जो हम बताए हैं एक एकड़ का है तो पाँच हज़ार से अधिक नहीं, सीड को स्टॉक कर दें दोस्तों। अब हम फीडिंग के बारे में जान बताते हैं। जब आप बेहतर ढंग से मछली का उत्पादन लेना चाहते हैं दोस्तों तो फीडिंग कराना ही पड़ेगा। बहुत सारे किसान भाई हैं जो फीडिंग नहीं कराना चाहते हैं, सिर्फ ऐसे ही मछली पालन कर लेना चाहते हैं, तो उनके साथ कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। उन्हीं की मछलियाँ का ग्रोथ अच्छी तरह से नहीं हो पाती है दोस्तों। अब हम दोस्तों फीडिंग के बारे में हम बात करते हैं और एक दूसरा चीज़ है जो जल की गुणवत्ता आपको बनाए रखना पड़ेगा, जिसके अंतर्गत आपका ऑक्सीजन आता है। तो यह ऑक्सीजन कितना रहना चाहिए, फाइव पी पी एम के आसपास ऑक्सीजन आपके घुलित ऑक्सीजन रहना ही चाहिए। अमोनिया का भी ध्यान रखना पड़ेगा, पीएच का ध्यान रखना पड़ेगा। अमोनिया जीरो होना चाहिए आपके तालाब में, पीएच सेवन के आसपास होना चाहिए। टेम्परेचर भी बहुत मायने रखता है, खास करके ठंडी के दिनों में। तो सारी चीज़ों को अगर आप मछली पालन करते हैं, आईएमसी का पालन करते हैं, तो बहुत चीज़ों पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। बहुत सारी चीज़ें महत्वपूर्ण है जो आपके नॉलेज में होना ही चाहिए। तो जैसा कि हम पहले फीडिंग के बारे में यानी भोजन के बारे में बात कर रहे थे, थोड़ा उस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। भोजन दो तरह का भोजन होता है, होममेड फीड और एक factory made feed. Homemade feed में हम लोग सरसों की खली का उपयोग करते हैं, राइस ब्रान का उपयोग करते हैं जिसे हम राइस पॉलिश भी कहते हैं, गाय के गोबर का उपयोग करते हैं और मिनरल मिक्सचर का उपयोग करते हैं। इन सारी चीज़ों को हम एक साथ घोल करके अपने तालाब में ब्रॉडकास्ट करते हैं यानी छिड़काव कराते हैं दोस्तों। दूसरा होता है फैक्ट्री मेड फीड। यह जब हम मछली के बच्चे को डालते हैं अपने तालाब में, तो अगर हम फैक्ट्री मेड फीड देते हैं तो आपको वहाँ भी कुछ ध्यान देना पड़ेगा। टू एम एम साइज का आपको जब मछलियाँ छोटी होंगी सौ ग्राम की तो टू एम एम साइज का देना पड़ेगा। जैसे जैसे मछलियाँ बढ़ेंगी आपको उसका एम एम साइज यानी कि फोर एम एम तक अपने भोजन को ले जाना पड़ेगा। फैक्ट्री मेड फीड को आकार बढ़ाना पड़ेगा दोस्तों। अब हम बात करते हैं कितने दिनों बाद आप हार्वेस्टिंग कर पाएंगे। मछलियाँ अगर सारी चीज़ों पर जो चीज़ हम वीडियो में बताए हैं सारी चीज़ों पर आप ध्यान रखेंगे तो आठ माह से बारह माह के बीच आप मछलियों को हार्वेस्ट कर लेंगे। आप अगर सौ ग्राम के सीड आप अपने तालाब में डाले हैं तो वह छः माह से आठ महीने में आप हार्वेस्ट करेंगे। अगर अंगुलिकाएँ डालेंगे तो आप उसको दस माह से बारह माह में एक किलो की साइज की हो जाएगी दोस्तों। अगर दोस्तों इस तरह से आप कल्चर करते हैं तो एक सीजन में आपको तीन से पाँच लाख रुपया का आप हार्वेस्टिंग कर पाएंगे। उसमें से लाख रुपया आप हटा देंगे तो फिर भी आपको अच्छा खासा मुनाफा होगा। अब आपको यह देखना पड़ेगा कि कम लागत में सही मैनेजमेंट के अनुसार आप कैसे मछली पालन कर लेते हैं। तो कम लागत लगाएंगे, मैनेजमेंट सही ढंग से करेंगे तो अधिक लाभ होगा दोस्तों। धन्यवाद।